कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में निश्चित सभी जानकारी केवल शिक्षित और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस यूट्यूब चैनल से प्राप्त किसी भी जानकारी को निवेश सलाह, वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
जय हिंद दोस्तों। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले मार्केट के करंट Trend के बारे में कि कौन सी कैटेगरी के कॉइन्स अभी फिलहाल अच्छे खासे पंप कर रहे और कौन से कॉइन के अंदर हमें नज़र डालना चाहिए, कौन से कॉइन हमें खरीदना चाहिए। प्लस यहाँ पर हम बात करेंगे जो ओल्ड कॉइन है वो कब यहाँ पर अच्छे खासे पंप कर सकते हैं, ओल्ड कॉइन में कब यहाँ पर अच्छा खासा रैली आ सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने ओपन किया यूएसडीटी डोमिनेंस, यहाँ पर काम करता है। जब भी ये डोमिनेंस बढ़ता है तो मार्केट के अंदर हमें करेक्शन देखने को मिलता है, क्योंकि डोमिनेंस बढ़ने का मतलब है कि पैसा यूएसडीटी के अंदर आ रहा है जो स्टेबल कॉइन है। दूसरे old coin, bitcoin, Ethereum sell होते होते पैसा आ रहा है यूएसडीटी के अंदर। जब भी ये करेक्शन लेता है उन टाइम के अंदर मार्केट पंप होता है, क्योंकि ये यूएसडीटी डोमिनेंस गिरता है। इसका मतलब ये होता है कि यूएसडीटी से पैसा निकल के दूसरे कॉइन के अंदर पैसा लग रहा है। फिलहाल करंट टाइम के अंदर यूएसडीटी जो डोमिनेंस है वो चल रहा है 7.15%। कल के वीडियो के अंदर बात की थी कि फिलहाल डेली टाइम फ्रेम के अंदर इसका जो रेजिस्टेंस आ रहा है 7.33 से लेके 7.4% के आसपास इसके अंदर रेजिस्टेंस आ रहा है, क्योंकि बार बार यहाँ पर रिजेक्ट हुआ है चार्ट। जैसे ये भी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के ऊपर काम करता है, यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ से रिजेक्ट होकर गिरा था तो बिटकॉइन के अंदर रैली आई थी, ओल्ड कॉइन थोड़े बहुत पंप हुए थे। उसके बाद यहाँ तक जाके जब गिरा उन टाइम के अंदर ओल्ड कॉइन के अंदर रैली आई और हल्के फुल्के यहाँ पर देखा जाए तो बिटकॉइन के अंदर भी हमें एक जंप देखने को मिला। जब ये पंप हुआ तो ओल्ड कॉइन काफ़ी गिरे थे, साथ ही साथ बिटकॉइन के अंदर भी हमें करेक्शन देखने को मिला था। जब ये क्रैश हो गया तो बिटकॉइन चला गया थर्टी वन थाउजेंड डॉलर, जब ये बढ़ा तब बिटकॉइन गिरा, जब ये गिरा तो बिटकॉइन बढ़ा। मतलब ध्यान से समझना कि बिटकॉइन डोमिनेंस जब भी गिरता है तब ओल्ड कॉइन एंड बिटकॉइन के अंदर हमें एक अच्छा खासा जंप देखने को मिलता है। और तगड़ा वाला बुल मार्केट मतलब तगड़ा वाला ओल्ड सीजन कब देखने को मिलेगा तब भी यहाँ पर हम बताने की कोशिश करेंगे कि कौन सा क्राइटेरिया अगर कंप्लीट होता है तो बड़ा सा बड़ा यहाँ पर बुल मार्केट, बड़ा सा बड़ा हम ओल्ड सीजन यहाँ पर देख सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर हम देखा जाए तो एग्जैक्टली रेजिस्टेंस के ऊपर से यहाँ पर रिजेक्ट होने की कोशिश हो रहा है। जैसे एक कैंडल और यहाँ पर नीचे बन जाता है यूएसडीटी डोमिनेंस के अंदर सेवन परसेंट से नीचे नीचे एक कैंडल बना एक और बन जाता है तो बिटकॉइन के अंदर हमें एक और जंप देखने को मिलेगा और ओल्ड कॉइन के अंदर थोड़ा बहुत पैसा आने की पॉसिबिलिटी है। तो ये तो यहाँ पर बेसिक बातें होगी। यूएसडीटी डोमिनेंस मैंने आपके साथ एक्सप्लेन किया कि क्या होता है, तब यूएसडीटी में पैसा आता है, क्या होता है, तो यूएसडीटी से पैसा निकल के दूसरे मार्केट के अंदर लगता है, मतलब कि old coin, Ethereum and bitcoin के अंदर लगता है। ये पूरा बेसिक था। अब यहाँ पर बात करें करंट Trend के अंदर, Trend के बारे में बात करें तो फिलहाल पिप कॉइन के बारे में काफ़ी ज़्यादा मार्केट के अंदर चर्चाएं हो रही है। पूरा साइट देखा, ओनली मेरे को इतना पता चला कि एक फोमो है। ये इस चक्कर में कभी मत पड़ना कि दो तीन जीरो और किल कर देगा, जो प्रॉफिट देना था वो अच्छा खासा प्रॉफिट दे चुका है। अब यहाँ पर एक करेक्शन बनता है, इसके अंदर करेक्शन आएगा, प्रॉफिट बुकिंग होगा, क्योंकि यहाँ पर फोमो किया Trend के अंदर लाया गया ताकि हमारे जैसे रिटेल इन्वेस्टर इसके अंदर कूदे।
जो बड़े लोग हैं ऑलरेडी पहले से बाइंग कर चुके थे, फिर इसको पंप कराया। कॉइन मार्केट कैप के आने के बाद ट्वेंटी एक्स पंप हुआ और मैंने ऑलरेडी इसके अंदर से लोगों को एग्जिट करवाया है। अगर आपका पैसा इसके अंदर है और आप प्रॉफिट के अंदर चल रहे हो तो मेरे हिसाब से लगाया हुआ पैसा तो निकाल लेना चाहिए। बाकी आप जान लो, इसके बारे में जांच कर लो, बट लगाया हुआ पैसा आप निकालोगे तो आप सेफ हो जाओगे। बाकी का जो पैसा है वो आपका नहीं है, क्योंकि लगाया हुआ आपने निकाल लिया तो आप हो गए सेफ। फिर अगर ये पंप होता है तो आपका प्रॉफिट अच्छा खासा बन सकता है। ओनली फॉर फोमो, ना तो इसका कोई यूज़ केस है, मीम Cryptocurrency है और मीम Cryptocurrency का ज़्यादातर यूज़ केस नहीं होता है, कम्युनिटी बेस ही चलता है। बट इसका कम्युनिटी मैंने देखा तो दो लाख के आसपास इसके फॉलोअर है। बट अभी ये फैलाया जा रहा है कि इसको Binance के अंदर लिस्ट किया जाएगा, ये गलत बात है, क्योंकि Binance के अंदर जो लिस्ट होगा वो पहले या तो बेबी डोज Cryptocurrency होगा या तो फ्लोकी होगा। फ्लोकी जो अभी Binance यूएस के अंदर लिस्ट हुआ है, बड़े Binance के अंदर यहाँ पर फ्लोकी लिस्ट नहीं हुआ है। उससे पहले पिप कॉइन मेरे को नहीं लगता कि सीजी कभी इसको लिस्ट करेगा भी, क्योंकि थोड़ा ध्यान देना होगा तो पहले फ्लोकी होगा या तो बेबी डोज होगा। पिप के बारे में हम यहाँ पर ड्रीम्स को नहीं देख सकते हैं, इतना ज़्यादा कोई चांस नहीं है कि इसको कोई मेजर एक्सचेंज के अंदर लिस्ट किया जाए। हाँ है नोबडी एक्सचेंज के अंदर, बायबिट के अंदर है, फिर एम एक्स सी, Bitget, वो तो सभी मीम को कर ही देते हैं, बट Binance का नेम नहीं लेना चाहिए पिप के सामने। ऐसे फोमो के चक्कर में कभी मत पड़ना कि ये पिप को वहाँ पर लिस्ट किया जाएगा। फ्लोकी का यूज केस देखिए, एलोन मस्क जहाँ पे है, साथ ही साथ उसका गेम है, अच्छा खासा कम्युनिटी है, इसके पास एक लोकर है, उसके पास एक देखा जाए तो कॉमर्शियल एक सिस्टम है, तो वो कॉइन पहले लिस्ट होना है, क्योंकि मीम तो है ही है, बट बड़े लोगों का वहाँ पर हाथ भी है। अभी पिप के पीछे कौन है वो पता नहीं चल पाया है। फ्लोकी का पता होना है आपको कि फ्लोकी के पीछे एलोन मस्क है, तो पिप को फिलहाल के लिए इग्नोर करना चाहिए। पाँच सौ रुपये लगा सकते हो, वो भी यहाँ पर लूज हो जाएगा, क्योंकि मैं नहीं लगा रहा हूँ, मेरे को डर लगता है कि यहाँ पर पैसा लूज होने की काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है, क्योंकि ऐसे ही आ गया मार्केट के अंदर और ऐसे ही फोमो क्रिएट होगा, एक्सचेंजों के अंदर लिस्ट होना स्टार्ट हो गया, लोगों के सामने ट्रेंड कराना स्टार्ट हो गया, मतलब ये है फोमो और ये शॉर्ट टर्म हो सकता है। अब यूज़ केस नहीं है, जब ड्रॉप होना काम स्टार्ट हो जाएगा, इसके बारे में अपडेट आना बंद हो जाएगा, उन टाइम के अंदर कंटिन्यू एक ड्रॉप ही होगा, मेरे को ये लगता है। बाकी आप जांच कर सकते हो, पिप के बारे में इतना फ्यूचर मुझे नहीं दिखता। आगे यहाँ पर बात करें बेबी डोज, इसका कम्युनिटी बड़ा है, अभी ट्रेंड चल रहा है मीम Cryptocurrency का, इसलिए मैं आपके सामने मीम रख रहा हूँ। बेबी डोज ने यहाँ पर कम्युनिटी अच्छा है, ये आने वाला टाइम के अंदर चल भी सकता है, क्योंकि कम्युनिटी इतना बड़ा है, इतना मजबूत कम्युनिटी है। मैं ट्विटर के फॉलोअर्स को देखते हुए बता सकता हूँ कि इसमें कुछ हो सकता है। साथ ही साथ ये अच्छे खासे काम कर रहा है, इसके काफ़ी प्रोडक्ट है, इसका स्वैप भी है, इसका भी आ, देखे तो कहीं ना कहीं एक्सचेंज है डिसेंट्रलाइज, तो इसके अंदर कुछ हो सकता है। तो बेबी डोज का जो हिस्सा है अपने पोर्टफोलियो का 0.25%, देखो सौ टका जो होता है उसमें से 0.25% हिस्सा बेबी डोज को आप दे सकते हो, इसमें कुछ हो सकता है। और दो तीन पार्ट के अंदर अभी फिलहाल चल रहा है zero point eight time zero twenty six, current time में थोड़ा zero point eight time twenty और फिफ्टीन, दो तीन पार्ट के अंदर आप देख सकते हो।
इसमें कुछ प्रॉफिटेबल बन सकता है बड़ा कम्युनिटी होने के कारण, क्योंकि लास्ट इसको कुकॉइन के अंदर डाला हुआ है और अभी और चार मेजर एक्सचेंज के अंदर ये लोग आगे लिस्ट करवा सकते हैं। और फ्लोकी इनू, अब इसके लिए तो कोई डरने वाली बात ही नहीं क्योंकि एलोन मस्क सपोर्ट करते रहते हैं। फिलहाल प्राइस काफ़ी ज़्यादा है, अभी इसके प्राइस पे बाइंग करना काफ़ी मुश्किल है। Zero point four time zero thirty two dollar पे ट्रेड कर रहा है। यही साल के अंदर 2022 के अंदर जो बॉटम इसका लगा था zero point five time zero four dollar के आसपास इसका बॉटम लगा था, उससे नीचे भी प्राइस हमें देखने को मिला था, तकरीबन 1200 परसेंट के आसपास यही साल के अंदर इसने प्रॉफिट दिया है। अब बाइनेंस यूएस तक पहुंच चुका है तो बाइनेंस के अंदर भी बिल्कुल पहुंच जाएगा। तो इसको आप देखिएगा, बाइनेंस यूएस तक पहुंच चुका है, आने वाले टाइम के अंदर कोइन बेस क्राकेन इन बड़ा बाइनेंस के अंदर भी पहुंचने वाला फर्स्ट कोई मीम अब होगा तो वो फ्लोकी हो सकता है, क्योंकि फ्लोकी एक ऐसा Cryptocurrency है कि इसके अंदर काम भी इसका अच्छा रहता है, कंटिन्यू काम भी करता रहता है और बड़ा प्लेयर एलोन मस्क का सपोर्ट रहता है, इसलिए मेरे को लगता है। उसके बाद यहाँ पर एक और Cryptocurrency, ये पता नहीं कि बाइनेंस में लिस्ट होगा या नहीं होगा उसका मैं नहीं बता सकता हूँ, बट ये बॉन्क है वो एक अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। और मेरा फेवरेट दो ही Cryptocurrency है, एक तो है फ्लोकी और एक है बॉन्क। फिलहाल बॉन्क पहले नंबर पे आ गया है क्योंकि ये थोड़ा ज़्यादा प्रॉफिट दे सकता है, इसका मार्केट कैप अभी बना नहीं है, इसके सपोर्टर है पूरा पूरा सोलाना की जो टीम है इसको सपोर्ट करती है और ये प्राइस पे भी आप बाइंग कर सकते हो तीन हज़ार रुपये मैक्स, उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि मैं खुद तीन से ऊपर नहीं जा रहा हूँ अभी, और ऐसा होगा तो मैं बताऊँगा कि मैं तीन से ऊपर जा रहा हूँ। फिलहाल भले आपका कितना बड़ा पोर्टफोलियो हो, यहाँ पर एक रिस्की कॉइन है बट ये प्रॉफिट भी सामने मेरे को लगता है कि देना चाहिए, जो हम सोच रहे हैं कि यहाँ पर अच्छी खासी टीम सपोर्ट कर रही है। तो अभी फिलहाल एक कॉइन को आप करंट टाइम में देख सकते हो जीरो पॉइंट छः time zero sixty one dollar. तो फिलहाल के लिए जो मीम लेने जैसे हो, एक डोज कॉइन Trend चल रहा है तो डोज कॉइन आने वाले टाइम के अंदर प्रॉफिट दे सकता है। Second Shiba Inu, third baby Doge, fourth Floki और फिफ्थ ए बॉन्क, और एक और है अकीता इनू। छः मीम Cryptocurrency ऐसे है कि इसको जेन्युइन काम है इसका, बाकी सब फोमो बेस चल रहा है। ये छः ऐसे है कि थोड़ा टिकेंगे, आगे जाके प्रॉफिट देंगे। अब ये पे पीप जो है ड्रॉप हो गया, फिर ऐसा भी हो सकता है फिर पंप ही ना हो, ये हो सकता है। अब जो मैंने प्रीवियस दिखा है मैं वो बता रहा हूँ, तो फिलहाल आपका जो भी कहना है वो बता देना। लास्ट यहाँ पर बात करेंगे कि ओल्ड कॉइन में तगड़ा सीजन कब आ सकता है। ओल्ड कॉइन मतलब यहाँ पर मैं ओल्ड कॉइन के लिए कहूँगा कि हम बिटकॉइन और इथेरियम को बात कर लेते हैं, क्योंकि वो किंग एंड क्वीन है, बाकी के जितने भी कॉइन है वो अच्छा खासा रैली कब दिखा सकते हैं, उसके लिए दो चार्ट इंपॉर्टेंट है। एक है बिटकॉइन का डोमिनेंस, दूसरा चार्ट जो इंपॉर्टेंट है वो है टोटल थ्री का चार्ट। मतलब ये जो मैंने चार्ट ओपन किया है, यहाँ पर जो बिलियंस ऑफ डॉलर के अंदर मार्केट कैप दिखा रहा है, यहाँ पर बिटकॉइन और इथेरियम का इसके अंदर गिनती नहीं आता है। बिटकॉइन और इथेरियम को बात करके जो भी ओल्ड कॉइन है मार्केट के अंदर सभी का कैलकुलेशन यहाँ पर आता है, और ये भी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के ऊपर काम करता है। लगातार मैंने देखा अगस्त महीने के बाद, ये अगस्त महीने के बाद लगातार यहाँ पर देखें तो 400 बिलियन डॉलर से नीचे है, तो मेजर इसका जो रेजिस्टेंस है 400 बिलियन डॉलर।
जब भी क्रॉस करेगा यहाँ पर ओल्ट में एक अच्छा खासा हमें रैली देखने को मिल सकता है। फिलहाल चल रहा है three six five billion dollar. Bitcoin थोड़ा सा और स्टेबिलिटी दिखा देगा तीस हज़ार इकतीस हज़ार डॉलर के आसपास। तो मेरे हिसाब से अगर ये वापस घूम जाता है, इस तरफ वापस घूम जाता है, 400 बिलियन डॉलर को वीकली टाइम फ्रेम के अंदर बड़े लेवल पे क्रॉस कर लेता है, तो मेरे हिसाब से फिर आगे का इसका टारगेट हो जाएगा four fifty six billion dollar. और ये होगा, थोड़ा टाइम लगेगा। यहाँ पर क्या है कि मार्केट ठंडा चलेगा तो लोग परेशान हो जाएंगे। जब छोटे लोग सेल कर देंगे कि यार बिटकॉइन अकेला ही चल रहा है, ये कॉइन चल नहीं रहे, तब जाके ये वेल इसको चला सकते हैं। फिलहाल देख सकते हैं आगे एक दो महीने के अंदर अच्छा खासा प्रॉफिट हम ओल्ट कॉइन के अंदर भी देखने वाले हैं। मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि ओल्ट में एक बार के लिए रैली आएगा, हल्का फुल्का रैली हमें देखने को मिलेगा, तो 200-300 परसेंट वाली रैली होगी, बड़ी रैली होगी वो बिटकॉइन होल्डिंग के बाद होगी। उससे पहले एक रैली जो है 300-400 परसेंट वाली अभी मेरे हिसाब से देखना बाकी है, तो थोड़ा वेट करें। जैसे यहाँ पर मैं आपको कंफर्मेशन दे ही रहा हूँ, 400 बिलियन डॉलर को टोटल थ्री का चार्ट क्रॉस करेगा, फिर आप 200 परसेंट तक जो अच्छे कॉइन पकड़े वो जा सकते हैं। सभी नहीं जा सकते क्योंकि आपको पता है कि काफ़ी कॉइन तो स्कैम ही है, ऐसे ही बना दिया है सप्लाई फिर सेल करके लिक्विडिटी निकाल लेके स्कैम कर देते हैं। फिलहाल हम पिप का एग्जांपल ले, पिप का क्या पता, इसके पीछे कौन है पता नहीं, फाउंडर कौन है पता नहीं। अब अभी नया नया आया है, सीधा सीधा फोमो क्रिएट कर दिया, वो फिर ड्रॉप होना स्टार्ट हो गया, तो उसके लिए कुछ नहीं कह सकते। अब इथेरियम है, इथेरियम यहाँ पर प्रॉफिट दे सकता है क्योंकि ओल्ड कॉइन है, लाइट कॉइन है, वो पंप कर सकता है, पोल्का डॉट कर सकता है, क्योंकि उसमें पॉसिबिलिटी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ऐसे ओल्ड कॉइन के अंदर ज़्यादा हिस्सा दीजिए जिसमें पॉसिबिलिटी ज़्यादा हो, तभी आपका प्रॉफिट अच्छा खासा होगा। अगर लालच के चक्कर में पड़ गए ऐसे तो काफ़ी सारे मीम आए गए, काफ़ी प्रॉब्लम हुआ मेरे साथ भी, मेरा काफ़ी पोर्टफोलियो जीरो भी हुए, जो मैं पहले बहुत मीम बाइंग करता था, जो नया मीम आया मैं बाई कर लेता था। आज पोर्टफोलियो हज़ार डॉलर का बना था, वहाँ पर बीस तीस डॉलर बचे हुए हैं, मतलब पूरा पूरा खाली हो गया। उनमें से अच्छे खासे कुछ कॉइन बचे, मैंने बीच में बता दिया, वही अच्छे कॉइन मेरे को लगते, खुद को लगते, मैं किसी को एडवाइजर नहीं दे रहा हूँ। अब 400 बिलियन डॉलर क्रॉस करके 50 बिलियन डॉलर का और फंड आ सकता है, और साढ़े चार सौ बिलियन डॉलर का जैसे क्रॉस होता है, दो यहाँ पर रेजिस्टेंस है, बड़ा रैली हमें देखना है, तो four fifty six billion dollar को जैसे क्रॉस करेगा फिर 600 बिलियन डॉलर तक यहाँ पर मार्केट कैपिटलाइजेशन बन सकता है टोटल थ्री का, तो वहाँ पर एक अच्छा प्रॉफिट हमें साबित हो सकता है। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। कोई डाउट है कमेंट में बताइए, लास्ट अगेन वापस से हम इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।